मच्छर और गर्मी से परिशान राहत के लिए जब रात को छट पे सोने का सोचते तो सबसे पहले करना पड़ता छट को ठंडा और इसमें लगाया जाता हम बच्चों को बड़ी मेहनत के बाद जब छट सोने लाइक हो जाती तब खुले आसमान के नीचे तारों को देखते हुए मैं तो यह सोचा करती थी कि तारे कितनी दूर है क्या मैं इन तक सीड़ी लगा के कभी पहुच पाऊंगी कभी उनको गिंती तो कभी यह सोचती कि काश एक तारा मेर पास आ जाए और इन्ही क्यूरोसिटी में दादी मा से कहानिया सुनते सुनते कब नीद आ जाती पता भी नहीं जलता और पता है सबसे मजा तो तब आता था जब रात में बारिश आ जाती और सारा बोर्या बिस्तरा लेके वापस फिर नीचे सोना पड़ता